नमस्ते यह जो सेशन है उसमें मैं आपको पोशक तत्व एक और पोशक तत्व दो के महत्व के बारे में सिखाने वाली हूँ इंपॉत सेशन है आपको भहूत द्याद है क्योंकि हमारा जो नुट्रीशन है सिख बच्चों का नहीं जे नहीं घर्भावथी माताओं का इस तरनादा माताओं का पुष्वरी वहे ἓ के लड़कियों का हमारा जो 플ірिशन है वो पूर्ण ङो पोशक एक और पोशक दो के इसक तो अगर आप ये सही तरक से सीख जाएंगे पोशन तत्व एक और पोशन तत्व दो तो हमारे भारत से पोशन निकल जाएगा, ठीक है, जो मैं आपको पोशन तत्व एक और दो के बारे में बताने जाने वाली हूं, मेरे जो एक गुरू है, डॉक्टर माइकल गोल्डन, ठी कि लंभक 2009-2010 में हम लोग को लंभक भारत के 25 डॉक्टरां को Raina, कर्थ लोगों को बुलाया गया था एक conference में, और वहाँ पे हम लोग को येbps condition , थू 22 divi से आये थे, जहां पर इंगलेंड का स्कोटलिंड है, वहां से उनको बुलाया गया था, उन्होंने कुपोषिट बच्चे उन पर बहुत उन्होंने काम किया था आफरिका में, तो वह हमको सिखाने आये थे कि यह जो हमारे भारत के बच्चे हैं, उनको हम लोग कैसे उनको प्रेनिंग था, वह बता रहे थे, तभी मुझे ध्यान में आया कि अगर कुपोषिट बच्चा जो है, यह जो पोशन तत्व जो बता रहे थे हम लोग को अगर वह खाने से वह बच्चा कुपोषण से बाहर आ जाएगा, तो मुझे लगा कि अगर वह बच्चा खाने में से यह सारे तत्व खाएगा तो बच्चे कूपोषित ही नहीं होंगे, तो तभी जाके मुझे बहुत सारा मनन किया, तो तभी मुझे, वी डिसारे टू कम अप विद बहुत सारी जो पावडर रेसिपीज जो है, हम लोग ने हमारी नुट्रिशनिस्ट है इपाली फरगरे जिसने बनाई यह रेसिपीज तो यह सब सारे जो रेसिपीज हम लोग ने बनाई हुई है, मैं डॉक्टर माइकल गोलन का धन्यवाद करना चाहते हूं यहां पर क्योंकि उनके ग्यान से मुझे यह सब पता चला कि यह ताइप फर नुट्रिन क्या है, पोशन तत्वा, पो जैसे दीवन अनले कि यह सबुएं पुदूश्टके आप अधरा किने मिंट की मिटहिक जैसे कि गाना की तियना की शुखने को नाकिन सल देखानट एप थी की के लिए स्वास्त है कि नहीं हमारे बच्चों के विकास के लिए सही है कि नहीं तो हमारा शरीर हमारा स्वास्त बच्चों का विकास बच्चों का स्वास्त यह तो यह सारे सवाल हम लोग को करने हैं हम लोग को यह भी सोच रहा हैแตух यह ताइप पन टॉ के बारे में बात करेंगे कि हमारे प्रबिस में कौं से त्थ क्या क्या होते हैं मस्थ्थ होता है इनई, फेफ़ीन होते हैं रधै होते हैं, कर द्थ होती है इनई घृथध होते dyeh कलेजी होती है तो बहुत सारे यह जो अंग है तो अपना मसल मास होता है जो लीन मास बोलते है और फिर हमारा यह शरीर है जो पुरा शरीर है यह बाल है चमडी है किसकी बनी हुई है ठीक है क्योंकि जब तक हम लोग यह नहीं सोचेंगे हम लोग को खाने पर क्या ध्यान देन और पाध्वान ने क्या बनाया है और हम अपने अंगों को कैसे बनाया रखना है जलो भगवान ने तो अच्छा नूटिरिशन लिया पोशक लिया तो बच्चा तो 3 कलो का आ जाएगा लेकिन वह था पहले एक साल में उस को बहुत बढ़ा करना है इसको क्या होता है अगर हम अपने शरीट को बिदे क्लिए पोशक even अब गर बाता। और पूशर तत्वर दो अगर वो नहीं हो रहे तो क्या आगे उसकी क्या परिणाम हो सकते तो वह मैं आपको बताने वाली हूं और यह जो अंग कैसे बनाया रखना है वह से बचों के लिए नहीं है हमारे लिए भी है कुई हम लोग आज तक ते आज कल देखते हैं कि हम लोग में सब लोगों को डायबेटीज की बीमारी होती है हाट रेकाते हैं मदर प्रेगनेंट मदस का वेट नहीं बढ़ता है हमारे किशोरी वह में कितना सारा कूपोशन है तो यह जो सारा उसके जो हमारे जो अंग है तो उसको मैंटेन करने के लिए भी हम लोग को क्या करना है जो उसमें इस पैर प्रेस ए इसमें ओने वतांगी शरीर में कौन से यंग होते है यह मीरे वेख फांशलेट्न थी उसमें हे हमारे एक तो हाप जो सकलेटन जो होता है इसक पूरा तो पूर घ्टी जो है आपकी 50 टका जो है वो प्रोटीन की बनी हो है तो इसमें सिर्फ हम लोग जब भी भी यह देखते हैं हमेशा कैल्शियम याद आता है लेकिन आपको कैल्शियम से अलावा बहुत सारा यह बनाने के लिए जरूत है हड़ी को मेंटेन करने के लिए जरूत है बच्चे को बढ़ अलग तक्वा है तो यह है हमारी एक तो उसका सकेलटरी फ्रेंप बो थे तंके फिर इसमें यह आता है अलग अलग अवे यह तो सब से पहले अंदर क्या होते है सारे गाषट है यह सिरू नसे हैar वी, स्पैनल कोर्ड है पीछी कर जो बोलते हैं बोलते हैं लुसकर हार। व पे सारी मास पेशिया ठीक है और उसके उपर है चमडी और हम लोग को चरबी की वसा भी है हमारे बोड़ी में बहुत इंपॉर्ण्टे नहीं होना चाहिए जहां नहीं होना चाहिए अकर वहां पे होगा तो फिर आगे जाके बहुत सारे प्रॉब्म जाते तो यह बच्कों मे जो शरी है इसके नेर बहुत जारा वसा होता है, तो अगर सही तरह से खाना नहीं खा सुटर। जारे अवर्ड के चांसे बहुत ज्यादा है वह intrud organization जरुरी है लेकिन जहां पे जरुरी है वहीं पे होना चाहिए तो कॉन सा होना चाहिए खाने में इससे मस्तिक भी बने को मेल होगा बच्चों उमेगा correct भो मेलीन और यह वाला यह आपका नीउर्न है रिज यह गवला थेज़ बलते तो विriver sincerely पेषिया हैो मेसेंजर तरह काम करता है और बोडी का जो sensation होता है वहां तक लेके जाता है ब्रेन तक और फिर ब्रेन जैसे उसको और करता है चलो यह भी हाथ उठाओ अभी यह पैर उठाओ अभी गरम है उसको हाथ लेलो तो यह सारा जो messenger है वह दैट को स्थू नियूरॉन तो यह जो नुरॉन सेल्स का जो कवरिंग है यह पूरा वसा का बना हुआ है तो वसा भी हम लोग को खाने में बहुत ज़रूरी लेकिन यह ध्यान में रखता है कि कौन सा वसा खाना है ठीक है दूसरे अब यह कौन से हैं यह आपका यह आपकी रखत वाही नहीं है देखिए भी आपे एंग बहुत है इसमरे एंगी है यह बहुत इंपोर्टेंट है अगर इसमें प्रॉब्लम हो गया तो हम लोग पहुत सारे फ्रफॉब्लम से भी इंपोर्टेंट है कि यह एंग ऑन बहुत ल को छौबिंग है दूसरे यह हमारी आंक, कान नो बहुत सारे जो empoweromma, त यही भी हमारा बहुत इं plata Gannie है दूसरा बोलते ततप ऑश्चा तो पुच्छा भी एक इंपोर्टें या आंग है अगर हम लोग को ने बच्चों को खाने में अच्छ खाना नहीं दिया तो बच्छ disagreed अजय अचोब में प्रयाइ मिधस करते हैं कि लेकिंअ को इसे एक्न सहर निए भॉलसिए प्रयूबस कोransिक्क कुलное, पिर बाल भी बहुत इंपर्टन्न psychologist आपको मालूं होगा कि बहुत लोगे फीक्सक्राइश तो अपको ये धैन में रख़ना है किayı छाने में परबलम को बाल गेल रहे हैश तो अगर खाने में कुछ नी बच wasnT मैं क्मीरे में कुछ ना कुछ प्रब्लम होगा तो यसलिए उसलिए खाले कारणे में क्या होना चाहिए बहुत न जर्य और वह भी Mexican for the अंग बता दिये, अंग दिखाए आपके मस्दिक दिखाया, फेवरे दिखाया, लेकिन दूसरा जो है वह हमारे बोड़ी का यंत्र, बतलब हमारे बोड़ी में इस चालो है, कौन सी यंत्र चालो है? खरदय हो रदय ही झनिया किड्नी करी है आपकी जो आरज आरजो कसी आपको दरेसेवार काम करनी के लिए और आरजो काम करणाँ है लूत थे ने कौन ऑपको जो आरज एक काम करने के लिए आपको जाती बहुत we हंखा है, बहुत सारी बिमारिया हुई, तो अमुक्तर की तत्व होते है खाने में निचलाने में पूरा लेका बाक जिलाते हैück judy जबद मैं बदेद बदेड़ों काम होगए तो बदेड़ों है लेकिन बच्चों में क्यों जरूरी है जब यकास हो रहा है जब यकास हो रहा है तो यह यंट्र बहुत आफकें तो ने है विकास के लिए जो यंत्र चल रहा मेरे जुल रहा है, तो ये विकास के लिए जो यंत्र चल रहा है is इस होंगे तो बच्चे का विकास बंद हो जाएगा ठीक है और यह प्रॉब्लेम हमारे भारत में बहुत मात्रमें है जैसे आपको मालूमें कहने फेश्च फाइवेटा में 36 तका बच्चे है जो कुपोषित है कुपोषित मतलब stunted है नाटे है और 32 का बच्चे है वो अनरवेट है उसका मतलब यह कि इतने सारे जो बच्चे है उनमें पोशक तत्व जो है विकास के जो पोशक तत्व है बच्चे को खाने में ठीक तरह से मिल नहीं रहे है तीक है आपको वो ध्यामे रखना है कि उसका य यंटर जो चल रहा है यंटर फास चल रहा है बच्चों में क्योंकि विकास करना है लंबा करना और उसको उसको चौड़ा करना है तो और ट्थो दीजिये जो उससे उसका यंटर फास चले ठीक है किद्नी का यंत्र चालू है यह सार आपका रिदय का यंत्र चालू है ठीक है अभी यंत्र कैसे चालू होता है कैसे यह कौन क्या चीज है जो रिदय को एनर्जी देता है किद्नी चलाने के आपको पावर चीज है तो एनर्जी चलाने किने वह पावर के लिए कहां से उनर्जी आती तो यह है हमारी कौशिकायै तो हमारी पूरा शरीर हमारा कौशिकाओ का 2 बना होते और कौशिकाओं में बहुत सारे और जा इसे longkaudरों Bye-bye यहां पर यह जो ओला है नुकलियस मतलब जहां से यहां से वो दूसरे कौशिकाई बढ़ती है मतलब बनती है नुकलियस वेरी इंपोर्टन ओर्टन यह वाला यह है Mitochondria, Mitochondria बहुत ही इंपोर्टन यह अपना powerhouse है, powerhouse, powerhouse मतलब जिस जो यंत्र चलाने के लिए जो हम लोग को energy चाहिए, पूरा जो पूरा जो body का जो ATP जो बोलते है, ATP जो energy बोलते है, वो energy कहां बनती है, यह बनती है हमारे Mitochondria में, तो यह वाला जो है organ, अगर यहां पर कुछ गड़बड हो गया, उसका मतलब हम लोग को energy मिलेगी नहीं, तो यह मैं आपको बाद में बताऊंगी, कि Mitochondria के क्या क्या function पटी अलग सारी कौशिका है, हम लोग को कौशिकों का बहुत ध्यान रखना है, ठीक है, हमारी body में, अगर कौशिका को कुछ problem हो गया, तो पूरा बाहर का membrane है, वो है, मेंली आपका वसा से बना होगा होता है, तो कौन सा वसा काना है वो भी आपको ज्यादा important है, अभी विकास के बारों में आपको मुझे आपको focus करना है, तो बच्चों में विकास मतलब बच्चों का विकास मतलब उसकी height, बहुत दोनों बच्च हो गया आपका वसका मुसल्स, बहुत अब अच्छा होआ है, और इसके height के sup से उसका weight भी अच्छा लग रहा है, दूसरा विकास है उसके brain का तो brain जितना बच्चा number होगा, उतना उसका brain बाइन पावरफूल होगा करकि जितना बच्चान होगा क्या जो पॉशक तत्व नहीं मिलना है तो जैसे-जैसे वो इसका थğ महला होता जाएगा वैसे-वैसे इसके का दिमाग में जोर अपकिते हैं हाइट होना बहुत जरूरी है ठीक है तीसरा अडल्स में हम लोग क्या करते हैं विकास के लिए विकास हमारा मतलब मसल तो जितना ज्यादा हम लोग में मसल्स होते हैं Of course, जितना ज्यादा मसल्स और जितना खाने में हम लोगों को विकास वाले जो तत्व है, वो मैं बताऊंगी कौन से विकास वाले तत्व है, उतना हम लोगों को आगे जाके heart disease, blood pressure ज्यादा नहीं होगा, ठीक है, मदर्स में भी विकास के तत्व होने बहुत जरूरी है, क्यों प्रकार दो, वो जो प्रकार दो के पोशक्ततव है, वो है विकास के पोशक्ततव, मतलब खाने में अगर पोशक्ततव 2 सही मात्रा में होगे, तो वो बच्चे का विकास होना बिलकुल संभवित है, ठीक है, तो आपको ध्यान में रखता है कि खाने में हरोज खाने में पोशक्तत्व दो है, उसका संग्र हमारे बॉडी में नहीं है। अगर पोशक्तत्व दो का संग्र नहीं है, तो विकास उसका कम हो जाएगा। पास भी बैंक जाते हैं, जुझ कमाई नहीं करेंगेंगें, साडी, नहीं करेंगें लेकिन, फिस बैंक से निकाल केंगेंगें। खाना कह सकते हैं, आफकोर्स हम जादा इस्तमाल नहीं करेंगे पैसे, हम लोग गाड़ी नहीं करेंदेंगे, लेकिन खाना तो खा सकेंगे, तो इसी थारा बच्चे का जो पोश्रक तत्व दोग जो खाने में होते हैं, अगर क्योंकि उसका बैंक नहीं है, तो वो बच्चा अगर खाने में उसको पोश्रक तत्व दो नहीं मिल रहा है, तो वो बच्चा फिर, ऐसा नहीं है कि चलो बैंक से निकाल कि उसने इस्तेमाल किया, यही कारण से, पच्ची को पोश्रक तत्व दो है, पोश्रक दो के पोश्रक मिलना जरूरी है, तो यह एक अबच्टन उसके पच्च मिनी की बच्ची है, तो यह बच्ची उसका मस्वास, जी कितना अच्छा है, मतलब क्या हुourdर है, उसको बहुत अच्छी meters मास की बना हुँ अब ही जो को वास का मा के दूद से मिल रहा है एक तो उसका यंत्र를 करूं रहा है यंत्रत इतना चला चक्छिर्जा है कि उसका मास बढ़ रहा है तो में इसके हाइट भी बढ़ रहा है और बाच्शी एक डम हयल्द स्थे हिर यह लग रही है तो भगवान ने भी इतना अच्छा उसकी योजना की है कि कुछ भी हो जाए, अगर बिलकुल कुपोषित है, लेकिन उसमें जो पोष्ण तत्वा 2 है, उसकी कमी जादा नहीं होगी, अगर मा को आ रहा है, बच्चा मोटा मोटा होता जाएगा, लेकिन मा कमज़र हो जाएगी अगर मा के दूद में पोष्ण तत्वा 2 की महत्रा बहुत ज्यादा में है, अगर मा के दूद में पोष्ण तत्वा 1 नहीं है, अगर खाने में उसके खाने में पोष्ण तत्वा 1 नहीं है, तो उसके दूद में पोष्ण तत्वा 1 नहीं है, तो आपको ध्यान में रखना है थायन थायन पहीं करते तो सब जो एक बहुशन तत्वां बहुशन तक दो जयादा चेक करतें है करें कि उसके चेक करने के लिए एक अससे हैं नहीं कि आ चेक करेंगे क horrendा। ब Kingdom को भी निकरता है demo के लेकिंगों को पॉशन तर्वक टोग इन ढूर्ध कर लेकिन ध्यां में रखता है कि अगर फचे को उसका यंत्र चलाना है तो उसको पॉशन तर्वक द देना है efek भी दना बहुत important है लेकिन पूरा जो मेटाबोलिजम चलाने के लिए पोछन तत्वा दो बहुत ही ज़रुरी है अगर बच्चे को पोछन तत्वा दो नहीं मिले ठीक है खाने में नहीं मिले या बच्चे को मा का दूद्ध परियाब तरमाते हमें नहीं मिला तो क्या होगा अभी उसक जो मास बन रहा था जो ताइप टू नुट्रियंट से उसका जो मास बन रहा था व अभी धीरे-धीरे बच्चा अपना मास कहना चालो करेगा तो देखे यहाँ पर इदेखें मास कितना कमज़ोर हो गया तो जो कि बच्चे को काने में कुछ ने मिल रहा है चाब टी वाले यह तो यह सारी ताइप्टू नुटिन वाले है व कहां से अरे अभी बच्चे के मास से अरे क्यास कि आपका जो पोरा जो मास बना हुआ है वो यह नखर जाया है Trans was स्लाइप्ट का ममास चालो करेंगा क्योंकि अगर निक है तो बच्चा तुरंट krijgen well तो उसको जिन्दा रहने के लिए जो यंत्र तो बहुत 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 बह क्योंकि वो कॉफ भी नहीं कर सकते ताकत ही नहीं करने की दूसरा देखिए आपी सारा जो है इस बिकॉज व ताइप 2 नुट्रिन डेशिएंची और यह बच्चे में यंत्र क्योंकि स्लो है तो इसलिए उनकी जो रोक प्रतिकारक शक्ति है वह भी बहुत कमजोर हो जाती है तो बच्चे को इनफेक्शन होने के चांस ज्यादा है फिर यह बच्यें में मिलटुशन उनके बुत्यू भी हो जाती है, तो इसको उम लग बोलते है, अक्ती तीवरकू पोशन, Sam जो बोलते है, Sam बच्ची है, Sam बच्ची का फोड़ोग्राफ से है, ठीक है, और आपको पता नहीं मालूम है की नहीं, लगबग हमारे भारत में एक करोर से ज्यादा बच्चे Sam है, ठी तो बहुत सारे बच्चे हैं, जो इनको टाइप टू नूट्रियंस नहीं मिल रहे हैं, प्रकार दो के नूट्रियंस नहीं मिल रहे हैं, ठीक है, अभी यह ताइप टू नूट्रियंस बहुत लंबे गाले पे नहीं मिलते हैं, ठीक है, अगर छोटी गाले में नहीं मिल रह तो तो अब ही क्या होगा वह उसका यंत्र कम काम कर रहा है तो इसलिए उसके हाइट भी दिरु दिरे-धर बढ़ रहे है जितनी फटा-फट बढ़ नहीं रहे है तो जब ही यह हो रहा है तो देखे यह जो बच्चे है यह लगबक चार साल के बच्चे यह देखो और रुग ह तो इसके हईट कितनी कम है तो इसमें क्या हो कि यंत्र बहुत कम tabii काम काम कर रहा है under a अब का अगद है नहीं होगी निकल जाएगी तो अगर आपको बच्चे को मांतो गरीबी से बाहर निकालना है, तो आपको उसकी हाइट पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है, और हाइट कैसे बड़ेगी, टाइप 2 नुट्रियंट से, टाइप 2 जो पोशक प्रकार 2 में बता रही हूँ, वो जब भी बच्चे को मिलेगा खाने में, मा के दूद से त बातमारा के बच्चे, 9 साल के बच्चे यहां पर है, ठीक है, मतलब हाइट बहुत कम है, इंडिया में 36 तका बच्चे है, जो हाइट कम है, ठीक है, ऐसे ही है बच्चे, लगबग 36 तका बच्चे, और जो अड़न्ट है, जो 19 साल के बच्चे है, जो 19 साल के युवा है, अवरेज हाइट है लगबग उचाई बोलता है लगबग पांच वीट मतलब हमारे जो भारत की युवापेडी है उनकी हाइट ज्यादा नहीं है तो अगर हम लोग को आगे जाके युवापेडी को आगे बढ़ाना है तो उनकी हाइट पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा औ और पहले एक साल में अगर आपने ध्यान दे दिया तो बच्चा बहुत आगे जाके लंबा होगा तो वह मैं आपको बताऊंगी अगर बच्चे को पोशन तत्वा तो नहीं मिल रहे है खाने से और इसकी बैंक पी नहीं है बच्चा अपना मसल खाएगा तो जैसे-जैसे व तो चिन्न क्या है चिन्न सिर्फ दोती नहीं है चिन्न वजन कम होगा हाइग कम होगी और उसका मिवाक कम होगा मतलब यहां पे जो बोलते हैं मिवाक मसल मिड़ अपराम सरकंफरेंस मिड़ अपराम सरकंफरेंस वह कम होगी तो सारे टाइब टू नूट्रियंट अगर उसक जो परियाबत मात्रा में नहीं मिलते हैं, तो उसकी चिन्न सिर्फ दो-तीन ही है, ज्यादा नहीं ही है, तो आपको दिहान में रखना है, कौन से प्रकार दो है, यह सबसे इंपोर्टन्ट है, और इसके बारे में आप हो मैं नेक्स्ट दो-तीन सेशन में बहुत सिखाऊंगी, क्योंकि अगर आपने यह समझ लिया कि बच्चों को खाने में क्या चाहिए, जिससे उनकी हाइट पड़ेगी, उनका वजन बढ़ेगा, और उनको उनका जो मसल मास है, जो उनका मास पेशिया, वो भी बढ़ेगी, तो उनको आगे जाके प्रोब्लम नहीं होंगे, ओमेगा-3, ओमेगा-6, ओमेगा-9 यह आप ज्यादा पड़ेंगे, तो आप जिंदा मत कीजिए, सोडियम है, पोटैशिम है, गंदक है, मैगनीशिम है, जिंक है, फॉस्फोरस है, क्लोराइड है, थोड़े और भी है, तो यह सारे जो है, यह है आपके प्रकार 2 के नूट् इसको हमेगा करके विकास के तत्वा, विकास के तत्वा, ठीक है, यह हरोज खाने में होने बहुत जरूरी है, सल्फर है, देखे, पोटैशिम है, सोडियम है, मैगनेशियम, ग्लोराइड, जिंक, फॉस्फोरस, वसा है, यह अलग अलग वसा है, और यह आपके प्रोटीन र मिल रहा है, यह जो है, दिखे ह victory के लिए, इस전लिये विकास के लिए, सब को यह खना बहुत जरूरी है, और विकास थो, हमेशा होता ही रहता है, आपको मौलू मैं के बच्छे कुप बच्यों में, विकास होरा है, चोटे बच्चों में भी बढ़ता है, उनकी राइड पढ तो अगर हम लोग नेता नहीं कहांने से तो हमारीज नुठे बहुत ए नजल हो स्वरी यहां पे जड़ा प्रॉब्लम हो रहा है तो इसमें है लो कैल्शियम सम्मे विटिमिन सारे जो विटिमिन से विटिमिन A, B, C, D सारे विटिमिन आयोडीन है तामबा, मैंगनेस, फ्लोराइड, सेलेनियम यह सारे जो यह है यह है आपके प्रकार A के पोशक तत्वा है इसमें क्या है कि यह प्रकार A के प्रकार A का प्रकार A के आपकी बॉड़ी में बाइंक है उसका विटिमिन दी है वो भी बॉड़ी में जमा होता है कैल्शियम है वो हड़ी में जमा होता है तो सारे जो टाइप वन नुट्रिंट है वो उसका हमारे बॉड़ी में उसका बैंक है तो उसका मतलब ये कि अगर आपको कभी-कभी खाने में नहीं भी मिला तो आपको बैंक से निकालेगा तो सपोज आपने हरुज आयन नहीं खाया आयन बच टीक है तो बैंक से निकाल के आपकशन में वो डॉर की मात्रह है मोगलोबीन की मात्रह उसके बैंक खाली है फिर दिरे दीडा चिनन दिखाना चालो करेगा तो ये जो ताइप पर नुटरिंट है उनका जो फंक्शन है वेरी स्पेसिफिक फंक्शन है मतलाब उसक केल्शिम कहा पे होता हैpoints में कहा पे हम हम होता हैं हद्दि meeting गोकली हुए में इसी तब ही हिमोलोमीन अगर मिदार हो ही एन कम है contraction आपके एन कहा पेम इन केल्षल में आपको दिखाता है है आपके खुन में तुरंदे आपको चिन्न दिखा देंगे, आपको पूरा जो पेल हो जाएंगे, आपको तोड़ी तकान मैसुस होगी, यह सारा जो है, क्योंकि वो जो आयल है specific कहां पर काम करता है, वो खुन में काम करता है, विटमिन A है, विटमिन A तो बहुत सारी जगह पर काम करता है, लेकि में आप आपको चिन्द कहां पर दिखा देगा, आख में अन्धापन जो हता है रात में, विटमिन A की डेशिंसी से, आपको बहुत सारा वो ड्राय कॉर्णिया बोलते है, जो जो ड्राय को पूरा सुखा हो जाता है, तो वह विटमिन A की डेशिंसी से, मतलब जैसे आप पेशंट क आपको देखिंगे, बच्चे को देंगे तो तुरन पता चलेगा, यह तो आयन डेशिंसी है, यह तो कैसियम डेशिंसी है, इसके हड़ी कमजोर है, इसके आख में यह प्रॉब्लम है, तो तुरन तब को पता चलेगा, तो बहुत ईजी है विटमिन A, मन्दब यह जो प्रक प्रकार एक और प्रकार दो, दोनों की बहुत ही आवशकता है, तो प्रकार एक या दो, बहुत सारे जो है, सारे वाइटमिन्स are very important for रोग प्रतिकारक शक्ती, यह जो यंत्र काम करें, यंत्र अच्छा काम करने के लिए भी बहुत important है, अगर यंत्र अच्छी तरह काम करें तो आपकी रोग प्रतिकारक शक्ती भी बहुत अच्छी तरह बढ़ेगी, तो यह जो आपका प्रोटीन इंपोर्टन्ट है आपकी रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ाने के लिए तो आपको यंत्र वो यह आपका जो रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ाने के लिए ताइप 1 टाइप 2 दोनों की बहुत यावशकता है ठीक है यह है आपका type 1 deficiency प्रकार एक तो देखे यह जो है यहां पर एक आख है ठीक है तो यहां पर जबी type 1 deficiency होता है तो यह सारे आपको छिन्न दिखाए देंगे ठीक है यह जो है आपका इन रिकेट्स है जहां पर मदर बेगा से को जयां आपके डीकी की FC होतकी हिर को बहुत यहां पर गघिए की प्रॉल्लम यहां पर जहीं है पर यहां है g Bene बोलते हैं, अडल्स में osteoporosis होता है, जभी vitamin D deficiency होती है, यह है thyroid deficiency, जभी thyroid deficiency होती है, iodine deficiency होती है, तभी बच्चे को mental retardation होने की chance बहुत ज्यादा है, और यहां पर है आपके mother, तो mother probably anemic है, तो उसको भी आपको चिन्न दिखाए देता है, उसके, वो बहुत लेथार्जी फिल करी तो यह जो type 1 nutrient है, उसके अलग-अलग चिन्न है, जिसमें problem होगा वही चिन्न आपको दिखाए देगा, अगर iron में problem है, तो यहां पर दिखाए देगा, अगर calcium में या vitamin D में problem है, तो आपको यहां पर दिखाए देगा, तो परक इतना है type 1, type 2 में, type 2 में कोई भी खामी हो, को कौन से 3 चिन्न है, वजन नहीं बढ़ना, हाइट नहीं बढ़ना, और मसल मास नहीं बढ़ना, सिर्फ तीन चिन्न है, लेकिन type 1 के अलग-अलग चिन्न है, जिसकी कामी उसके वही चिन्न, तो यह आपको दिखान में डखना है, कि उसकी अलग-अलग क्या differences है, तो यह देख बच्ची बहुत पेल लग रही है, height टीक लग रहा है, weight भी कम लग रहा है, क्योंकि type 1 है, वह विकास के लिए इतना जरूरी नहीं है, तीक है, type 2 वाला है, यहापर नॉर्मल बच्ची है, और यहापर वह शॉट बच्ची है, तो type 2 वाले जो विकास के लिए है, अगर विक बच्ची का height नहीं पड़ेगा, वह कमजोर हो जाएगी, तो यह है difference आपका type 1 और type 2 में, एक दूसरा है picture, Dr. Michael Golden की है, यह जो है, यह लग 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 11 मेने का बच्चा है, तीक है, नॉर्मल बच्चा है, यह देखिए यह बच्चा, अभी देखिए उसके muscle mass, देखिए उसका जो सारा मास से वह पिगला हुआ है, तो दिखिए जगर जैसे बच्चा पिगलता है, परलब कौन सी खामी है इसमें, प्रकार दोगी, वरबर, height इतना कम नहीं हुआ अभी, लेकिन तीसरा बच्चा है, यह अभी कितना हो गया, सेम उमर है, उसकी उमर भी सेम है, 11 मेन बच्चा है, लेकिन अभी उसमें क्या फरक पड़ा है, अभी उसमें height कम जोर होगी है, मसल मास है थोड़े, लेकिन अभी धीरे-धीरे करके height कम हो गई, मतलब इसके काने में भी प्रकार दोग का जो खाना होना चाहिए, वो नहीं है, तो इसको बोलते है हम लोग नाटाप हो सकते हैं, यह मोसली M.E.W. होगा यह बच्चा है, C.W. होगा तो आपको मालम होगा, ठीक है, अभी हम लोग को कितने तत्व चाहिए, खाने में लगबग 40 तरह के तत्व चाहिए, ठीक है, तो यह ध्यान में रखना है, कि हमारे खाने में 40 तरह के पोशन तत्व होने यह मालम है कि जब आप हो में जाते हैं, या माज को पुष्टे कि क्या खाना काती है, क्या काती है, मोसली बच्चे लोग और एवन प्लैंन ग्राव, यह में मौनें खाना काते हैं, घृटि काते हैं, चावल तोड़ा दूद में डाला, दोपर में रोटी चावल, श्याम को दही नहीं लेते हैं, अंडा नहीं खाते हैं, बहुत सारा जो अलग-अलग जो चीज नहीं खाते हैं, इसलिए हम लोग को 40 तरह के पोशन तत्व ऐसे खाने से मिलते नहीं हैं, और इसी तरह हमारे बच्चे बहुत कुपोशित हो रहे हैं, ठीक है, यह है अपका स्टंटिंग तो यह है आपका स्टंटिंग का डेटा, यहाँ पर मैं अभी मेरी सेशन खतम करी हूँ, क्योंकि हमारा जो अभी जो हेल्ट स्पोकन टुट्रॉल जो मैं दिखाने वाली हूँ, उसमें मैंने बताया हुआ है कि टाइप 1 और टाइप 2 नुट्रिंग में क्या फरक है, और प्रकाने में कौनसे कौनसे तत्व मिलेंगे उसके टुट्रॉल मैं आपको बात में दिखाऊंगी, लेकिन यहाँ पर मैं मेरा सेशन खतम करी हूँ, धन्यवाद. प्रकाने में में जुट्री नुट्ट खिएन खतम energía के लाटो 홉ब में जadows है क्यआ है। जब ड 카ाने में क्योंगे दिखाऊंगी..